सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। तो पिछली क्लास में हमने बिस्मिल्लाह खान साहब की लाइफ से रिलेटेड एक टॉपिक को पढ़ा था, जो था सर्वश्रेष्ठ शहनाई वादक के रूप में उन्होंने अपनी पहचान कैसे बनाई थी, शहनाई के फील्ड में उन्होंने अपने आप को एक नए मुकाम तक कैसे लेके गए थे, इन सारी चीज़ों से हमने रूबरू किया था, हमने पढ़ाई करी थी। ठीक है, चलिए आज हम लोग एक नए टॉपिक के साथ मिले हैं जो कि शहनाई वादन बिस्मिल्लाह खान साहब के लाइफ से ही रिलेटेड है। बिस्मिल्लाह खां का प्रमुख योगदान। बिस्मिल्लाह खां साहब ने वैसे तो बहुत सारा योगदान दिया है शहनाई वादन में, लेकिन उन सब में से एक जो मेमोरेबल मोमेंट रहा है उनके लिए भी और हम सब के लिए भी, आ, उसके बारे में हम आज पढ़ेंगे। मुझे उम्मीद है कि इन इन टॉपिक से आप ज़रूर अवेयर होंगे। आप लोगों ने पहले भी सुना होगा जिस बारे में भी हम बात करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाह खां साहब का प्रमुख योगदान 15 अगस्त 1947 में देश की आज़ादी के पूर्व संध्या पर, जब लाल किले पर देश का झंडा फहराकर आज़ादी का जश्न मनाया जा रहा था, तब बिस्मिल्लाह खां जी ने शहनाई बजाकर भारत की आज़ादी का स्वागत किया था। देखिए ये कितनी इम्पोर्टेंट बात है। जब पहली बार देश आज़ाद हुआ था, है ना, और देश की आज़ादी से पूर्व संध्या पर, यानी कि एक शाम पहले, शाम में जो देश के नाम संदेश दिया जाता है, उस समय लाल किले पर झंडा फहराकर आज़ादी का जश्न मनाया जा रहा था और बिस्मिल्लाह खां साहब जी को चूज़ किया गया था कि वो उस अपनी शहनाई का प्रदर्शन करें इतने ख़ास मौके पे, जबकि पहली बार झंडा फहराया जा रहा था लाल किले पे और जश्न मनाया जा रहा था आज़ादी का। वहाँ पर शहनाई वादन बिस्मिल्लाह खां साहब जी को इनवाइट किया गया था कि वो अपनी मधुर शहनाई बजाकर देश की आज़ादी का जश्न मनाएं। ठीक है, वहीं से लेकर ये हर साल की ये परंपरा बन गई। ठीक है, एक बार तो उन्होंने किया ही, लेकिन आ, हर साल उसी साल से ये परंपरा बन गई कि 15 अगस्त को दिल्ली के लाल किले पर प्रधानमंत्री के भाषण के बाद बिस्मिल्लाह खां साहब जी का शहनाई वादन बजना है। ठीक है, ये एक ट्रेडिशन कह लीजिए, इसको ट्रेडिशन हो गया कि जब भी प्रधानमंत्री जी साहब का स्पीच हो जाया करेगा, उसके बाद बिस्मिल्लाह खां साहब का शहनाई वादन हुआ करेगा। ये उनकी लाइफ का सबसे इम्पॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन है, ठीक है, म्यूज़िक इंडस्ट्री में और बाकी भी चीज़ों में। मुझे उम्मीद है आपको समझने में दिक्कत नहीं हुई होगी। अगली क्लास में अगले टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।